Movie के स्टार्ट में हम एलेक्स नाम के एक लड़के को देखते हैं जो किसी ट्रिप पर जा रहा होता है और वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स भी उसके साथ होते हैं। एलेक्स अंदर जाते ही बहुत अजीब फील करता है और तो और जब एलेक्स काउंटर पर जाता है तो देखता है कि उसका डिपार्चर टाइम और बर्थ डेट सेम होती है, यानी कि 25 सितंबर। यहाँ पर एलेक्स को काफ़ी ज़्यादा हद तक शक होता है और साथ ही साथ वो हैरान भी हो जाता है। अब जब एलेक्स अंदर जाने लगता है तो वहाँ पर एक सॉन्ग प्ले होता है जिसका सिंगर प्लेन क्रैश में मारा गया था, जिससे उसे काफ़ी हद तक क्लू मिल जाता है कि यहाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाली है।
जिस लेकिन
लेकिन फिर भी वो किसी तरह हिम्मत करके अपने दोस्तों के साथ प्लेन के अंदर जाता है, जहाँ उसे दो लड़कियाँ मिलती है जो उसे सीट एक्सचेंज करने का कहती है, जिस पर एलेक्स उन्हें सीट देकर अपने फ्रेंड टॉड के पास चला जाता है और वहाँ वो नोटिस करता है कि सीट की होल्डिंग पिन भी टूटी हुई है।
है
साथ ही साथ उसे अच्छी फीलिंग नहीं आ रही होती, इसलिए वो प्लेन को नीचे उतारने की रिक्वेस्ट करता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और प्लेन टेक ऑफ कर लेती है।
साथ अब
प्लेन के टेक ऑफ होते ही सारे लोग काफ़ी ज़्यादा खुश और एक्साइटेड हो जाते हैं ट्रिप को लेकर, लेकिन कुछ देर बाद ही प्लेन के इंजन में फॉल्ट आ जाता है और तभी अचानक से प्लेन का एक हिस्सा अचानक से टूट जाता है।
और उस
इसकी वजह से वहाँ पर बैठे कई लोग बाहर गिरने लगते हैं। उसी वक्त प्लेन में आग भी लग जाती है, जिसकी वजह से सारे पैसेंजर उसका शिकार हो जाते हैं।
उसे
साथ ही साथ एलेक्स भी उस आग का शिकार हो जाता है और मारा जाता है।
लेकिन
तभी अचानक से एलेक्स की आग खुलती है और प्लेन में सब कुछ नॉर्मल देखता है, यानी कि ये एलेक्स का एक नाइटमेयर। तभी वहाँ पर वही लड़कियाँ आती है जिसे एलेक्स ने अपने ख्वाब में देखा था, जो एलेक्स से सीट एक्सचेंज करने का कहती हैं।
था
इसलिए एलेक्स घबराते हुए अपने दोस्त टॉड के पास चला जाता है, क्योंकि अभी तक उसके साथ एग्जैक्ट वही हो रहा होता है जो उसने अपने ख्वाब में देखा होता है और वहाँ पर भी उसकी नाइटमेयर की तरह उसे सीट की होल्डिंग पिन टूटी हुई मिलती है, जिससे वो समझ जाता है कि ये उसका कोई नाइटमेयर नहीं था, बल्कि ये सब उसके फ्यूचर के विजन्स थे, जिस पर वो जोर जोर से चिल्लाकर सबको बताता है कि ये प्लेन ब्लास्ट होने वाली है।
क्यों है और
एलेक्स की आवाज़ सुनकर वहाँ पर प्लेन के स्टाफ भी आ जाते हैं और एलेक्स को शांत करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एलेक्स फिर भी उनसे एक ही बात कहे जा रहा था।
जिस
पर एलेक्स और एलेक्स के फ्रेंड कार्टर का झगड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से स्टाफ उन्हें प्लेन से नीचे उतार देते हैं।
और इस
इसी वजह से एलेक्स और उसके फ्रेंड भी नीचे आ जाते हैं। अब एलेक्स उन्हें काफ़ी समझाने की कोशिश करता है कि उसने अपने ख्वाब में फ्यूचर देखा है, कोई भी उसकी बातों पर यकीन करने को तैयार ही नहीं था।
लेकिन
तभी ये सब सुनकर कार्टर फिर से उसे झगड़ा करने लगता है, लेकिन तब तक वो प्लेन टेक ऑफ कर लेती है, जिस पर और थोड़ी दूर जाते ही वो प्लेन ब्लास्ट हो जाती है, जिसे देखकर सब एकदम हैरान हो जाते हैं और एलेक्स से डरने लगते हैं।
लेकिन और अब
ये सब होने के बाद वहाँ पर पुलिस आती है, जो उन सभी स्टूडेंट से इसके बारे में पूछते हैं और उन्हें एलेक्स पर भी शक होता है, क्योंकि जिस तरीके से उसने प्लेन की टेक ऑफ करने से पहले उसके ब्लास्ट होने की खबर दी थी, उन्हें लगता है कि ये सब में एलेक्स का ही हाथ होगा।
लेकिन
लेकिन यहाँ पर पुलिस एलेक्स को अरेस्ट नहीं करती है, क्योंकि उन लोगों के पास कोई भी पुख्ता सबूत नहीं होता है ब्लास्ट एलेक्स ने ही करवाया है।
कि
अब उस एक्सीडेंट के 39 डेज के बाद कॉलेज में एक मेमोरियल रखा जाता है, क्योंकि उस एक्सीडेंट में टोटल 39 लोग मारे गए थे, जिसमें कुछ स्टूडेंट्स थे और कुछ टीचर्स थे।
क्यों और
उस मेमोरियल में कुछ स्टूडेंट्स के पेरेंट्स भी आए हुए थे। टॉड के फादर लगातार एलेक्स को गुस्से से देखे जा रहे थे, क्योंकि वो अपने बेटे के डेथ का रिस्पॉन्सिबल एलेक्स को ही समझ रहे होते हैं।
लेकिन
टॉड को पता था कि इसमें उसका कोई हाथ नहीं है। तभी वहाँ पर एलेक्स के पास एक लड़की आती है जो कि एलेक्स की बेस्ट फ्रेंड क्लेयर होती है, जो कि एलेक्स से काफ़ी ज़्यादा खुश होती है क्योंकि उसी की वजह से वो लोग बच गए थे।
अब रात में
एलेक्स अपने रूम में होता है, तभी उसके रूम के विंडो पर एक आउल आकर बैठ जाता है, जिसे भगाने के लिए एलेक्स न्यूज़पेपर उसकी तरफ फेंकता है, लेकिन वो न्यूज़पेपर फैन में अटक जाता है, की वजह से उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और उन्हीं टुकड़ों में से एक टुकड़ा एलेक्स के ऊपर आता है, जिसे उठाने पर एलेक्स देखता है कि उस पर टॉड लिखा है।
जिसकी एलेक्स
जिससे एलेक्स को फिर से अजीब लगने लगता है और कुछ बुरा होने की फीलिंग्स आती हैं। अब हम टॉड को देखते हैं जो अपने वॉशरूम में होता है कि तभी उसका पैर फिसल जाता है और उसके गले में वायर फंस जाता है। टॉड अपने आप को बचाने की काफ़ी कोशिश करता है लेकिन उसकी मौत हो जाती है।
है।
अब एलेक्स भी टॉड के घर पहुंच जाता है क्योंकि उसे पहले ही शक हो गया था।
लेकिन
तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। टॉड की मदर और फादर को लगता है कि टॉड ने ये सब डिप्रेशन के चलते हुए किया होगा, लेकिन एलेक्स उन्हें कहता है कि नहीं, वो ऐसा कर ही नहीं सकता।
लेकिन
अगले दिन एलेक्स क्लेयर के पास जाता है क्योंकि एलेक्स को पता है कि एक क्लेयर ही है जो उसे समझती है और उसकी बातों पर यकीन करती है और वो दोनों मॉर्ग में जाते हैं पर उन्हें एक डॉक्टर मिलता है।
है। जहाँ
वो उन्हें बताते हैं कि टॉड ने सुसाइड नहीं किया था क्योंकि उसने अपने आप को बचाने की कोशिश की। डॉक्टर उन्हें ये भी बताते हैं कि ये कोई मर्डर भी नहीं था, बल्कि कई बार मौत हमें अलग अलग तरीकों से मारने की कोशिश करती है।
दरअसल
दरअसल टॉड की मौत प्लेन क्रैश में होनी थी, लेकिन एलेक्स की वजह से वो बच गया था, इसीलिए टॉड यहाँ पर मारा गया।
लेकिन अब
टॉड क्लेयर के साथ डिस्कस करता है कि वो लोग डेथ को किस तरीके से बीट करेंगे, जैसे उन्होंने प्लेन क्रैश के वक्त किया था, और उन्होंने जल्दी इस पर कुछ नहीं किया तो वो लोग मारे जाएंगे।
अब
सब फ्रेंड्स मिलते हैं और तभी उन्हीं फ्रेंड में से एक लड़की को बस कुचल देती है, जिससे उसकी मौत हो जाती है, जिसे देखकर सब बहुत ज़्यादा डर जाते हैं क्योंकि अब उन्हें यकीन हो जाता है कि वो लोग भी किसी न किसी तरह मारे जाएंगे।
अब
रात में जब एलेक्स न्यूज़ देख रहा होता है तो उसे पता चलता है कि उस प्लेन में ब्लास्ट कहाँ से हुआ था और किस तरीके से आगे बढ़ रहा था।
इसी
इसलिए वो अपनी सीट्स को देखता है, जिससे उसे पता चलता है कि सबसे पहली मौत टॉड की होने वाली थी, लेकिन वो प्लेन से बाहर आ गया था जिसकी वजह से उसके भाई की मौत हो जाती है।
इस
इसके बाद उस पैटर्न के हिसाब से नेक्स्ट डेथ उसके टीचर की होने वाली थी।
इसी
इसीलिए एलेक्स उसी वक्त उस टीचर को आगाह करने जाता है, लेकिन वो टीचर एलेक्स को देख लेती है और छुप जाती है क्योंकि उसे लगता है कि एलेक्स उसे मारने आया है।
और
पुलिस को कॉल कर देती है, जिस पर पुलिस एलेक्स को ले जाती है। पुलिस एलेक्स से वहाँ पर जाने की वजह पूछती है तो एलेक्स उन्हें सब कुछ बता देता है, लेकिन पुलिस उसकी एक भी बातों पर यकीन नहीं करती और कोई वारंट ना होने की वजह से पुलिस एलेक्स को छोड़ देती है।
लेकिन दूसरी तरफ
हम उस टीचर को देखते हैं जो अपने घर में होती है और एक सॉन्ग प्ले करती है और वो सॉन्ग वही होता है जो प्लेन क्रैश के टाइम पर प्ले हुआ था। अब वो टीचर अपने लिए हॉट टी लेती है, लेकिन अचानक से उसे फेंक देती है और उसी कप में आइस डालकर बियर लेती है।
जिससे
वो कप क्रैक हो जाता है, लेकिन वो टीचर उसे पीते हुए अपने कंप्यूटर के पास जाती है, जिस पर वो बियर कंप्यूटर पर गिर जाता है और कंप्यूटर ब्लास्ट हो और टीचर के गले में कांच फंस जाता है, जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाती है और तब वो ऊपर एक कपड़े को लेने की कोशिश करती है ताकि वो अपने खून को रोक सके।
लेकिन
लेकिन उसके साथ बहुत से चाकू होते हैं, जिसमें से एक चाकू उसके पेट में लग जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर एलेक्स आ जाता है और अब एलेक्स की टीचर काफ़ी ज़्यादा जख्मी हो चुकी फिर भी एलेक्स उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी ऊपर से एक टेबल आकर टीचर पर गिरता है, जिससे वो चेयर सीधा चाकू पर गिरता है और टीचर की मौत हो जाती है।
और थी। जिस तभी
तभी एलेक्स देखता है कि पूरे घर में आग लग चुकी है तो वो वहाँ से भागने लगता है और भाग कर बाहर जाता है और तभी वहाँ पर एक बड़ा सा ब्लास्ट हो जाता है।
तभी उस
उसे भागता हुआ देखकर उसका एक फ्रेंड देख लेता है और एलेक्स के खिलाफ पुलिस को बता देता है, जिससे पुलिस एलेक्स को किलर समझकर उसे ढूँढने लगती है, क्योंकि एलेक्स अपने घर नहीं होता है तो वो ऑफिसर्स क्लेयर से पूछताछ करते हैं, क्योंकि एलेक्स क्लेयर का बेस्ट फ्रेंड होता है, लेकिन क्लेयर कुछ भी नहीं बताती और क्लेयर कार्टर और उस फ्रेंड के पास चली जाती है जिसने एलेक्स के बारे में पुलिस को बताया था।
और के और उसे
नेक्स्ट विक्टिम के बारे में पूछती है, लेकिन एलेक्स उन्हें कुछ भी नहीं बताता है क्योंकि उसका मानना ये था कि मौत को रोका नहीं जा सकता है, इसलिए वो सब वहाँ से चले जाते हैं।
इसीलिए
अब पैटर्न के अकॉर्डिंग अगली मौत कार्टर की होनी थी, जिस पर कार्टर कहता है कि हमें आखिर मरना ही है और अगर हम लोग अभी मर जाए तो बेहतर है। और ये कहते ही वो कार को स्पीड से चलाने लगता है और आगे जाकर एक रेलवे ट्रैक पर वो कार को रोक देता है।
अब
सभी दोस्त कार से बाहर आ जाते हैं और कार्टर को भी बाहर आने का कहते हैं क्योंकि उस वक्त सामने से ट्रेन आ रही थी।
लेकिन
लेकिन कार्टर मरना चाहता था, लेकिन उसके दोस्तों के इंसिस्ट करने पर वो अपने मरने का आइडिया कैंसिल कर देता है और गाड़ी को आगे करने की कोशिश करता है, लेकिन कार स्टार्ट ही नहीं होती और डोर भी लॉक हो जाता है।
और
अब ये तो तय था कि कार्टर की मौत उसी तरीके से होनी थी और ट्रेन भी आ रही थी, लेकिन तभी एलेक्स उसे किसी तरह बचा लेता है, यानी कि एक बार फिर से एलेक्स ने उसे बचा लिया था, जिसकी वजह से अब डेथ स्विच होकर नेक्स्ट विक्टिम पर जाएगी। और इतनी ही देर में वो ट्रेन भी आ जाती है जो कार को क्रैश कर देती है, जिसमें से एक टुकड़ा एलेक्स के उसी फ्रेंड को जाकर लगता है जिसने पुलिस को उसके खिलाफ बताया था, जिसकी वजह से वो टुकड़ा उसके गले पर लगता है और सिर धड़ से अलग हो जाता है और उसकी वहीं पर ही मौत हो जाती है।
और अब
एलेक्स यहाँ पर समझ जाता है कि अगर वो किसी की डेथ को चीट करेगा तो डेथ उसे स्किप करके नेक्स्ट टारगेट पर चली जाएगी। कार्टर बच चुका था अब सिर्फ एलेक्स और क्लेयर ही बचे थे और अगली बारी एलेक्स की होती है।
और
एलेक्स खुद को क्लेयर की कैबिन में बंद कर देता है और हर जगह पर टेप से चिपका देता है, लेकिन फिर जब वो फिर से सिटिंग अरेंजमेंट का सोचता है तब उसे पता चलता है कि अब उसकी बारी नहीं है बल्कि क्लेयर की बारी है।
लेकिन
क्लेयर को एलेक्स की फिक्र हो रही होती है, इसलिए वो पुलिस को एलेक्स का पता बता देती है ताकि वो पुलिस एलेक्स को बचा सके।
इसीलिए एलेक्स
एलेक्स क्लेयर को बचाने जा ही रहा होता है कि तभी वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है, जिसे देखकर वो वहाँ से भाग जाता है। दूसरी तरफ क्लेयर के घर के बाहर एक इलेक्ट्रिक वायर टूट जाती है।
तब
क्लेयर अपने डॉग को बचाने के लिए नीचे जाती है, तभी वो करंट उनके स्विमिंग पूल में चला जाता है और वो पानी चारों तरफ फैल जाता है, लेकिन क्लेयर खुद को और अपने डॉग को सेव कर लेती है और वो अपने कार में बैठ जाकर वहाँ से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन वो वहीं पर फंस जाती है।
बैठ तभी
वहाँ पर एलेक्स भी आ जाता है और क्लेयर को बचा लेता है। इसके बाद हम छह महीने बाद का सीन देखते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि क्लेयर, कार्टर और एलेक्स पेरिस घूमने जा रहे होते हैं और उन तीनों ने अपनी लाइफ को चीट कर दिया।
था।
एलेक्स को अभी भी शक था कि अभी भी डेथ का सिलसिला बंद नहीं हुआ है, क्योंकि क्लेयर और कार्टर की डेथ तो चीट हो गई थी, लेकिन एलेक्स की अभी तक नहीं हुई थी और उसे लग रहा था कि उसकी बारी अभी तक नहीं आई है। तभी अचानक से एक आदमी वही सॉन्ग गाता है जो उस टाइम प्लेन क्रैश में प्ले हुआ था। एलेक्स को कुछ भी ठीक नहीं लग रहा था तो वो वहाँ से जाने लगता है।
है।
तभी क्लेयर देखती है कि वहाँ से बस आ रही है, जिस पर वो एलेक्स को आवाज़ देती है, जिससे एलेक्स बच जाता है, लेकिन वो बस एक खंबे से टकरा जाती है और एक साइन बोर्ड टूट जाता है और वो साइन बोर्ड एलेक्स की तरफ आ रहा होता है।
तभी
कार्टर आके उसे बचा लेता है, यानी एलेक्स की भी डेथ चीट हो गई थी, यानी बारी कार्टर की थी।
अब
तभी वो साइन बोर्ड कार्टर की तरफ आते हुए दिखाई देता है, लेकिन हमें यहाँ पता नहीं चलता है कि कार्टर मरा है या जिंदा, जिसे हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे।
है।
और ये मूवी यहीं पर ही एंड हो जाती है। Thank you for watching.